सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कौन करता है, वो होता है क्लाइंट। अब क्लाइंट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत आसानी से बिना Investment के। बहुत सारे Real estate एजेंट्स एक तरह के इन्वेस्टर भी होते हैं। अगर आपके पास कैपिटल कम है और आप कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchise showroom pan India. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि Real estate business में अपना करियर कैसे बनाएं। वैसे तो Real estate इंडस्ट्री जो है ना, अपने आप में बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, इसमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट करियर के ऑप्शंस हैं। आज हम बात करेंगे कि ट्रेडिशनल तरीके से Real estate का Business कैसे शुरू किया जा सकता है, और अगर आपको लगता है कि नेक्स्ट वीडियो में मुझे बताना चाहिए कि मॉडर्न मेथड से Real estate business कैसे करना है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो Real estate का Business अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो उसके कुछ बेसिक स्टेप्स हैं। अगर आप उन स्टेप्स को फॉलो करते हैं ना, तो बहुत आसानी से बिना Investment के या बहुत नॉमिनल Investment में आप Real estate business शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले identify area where you want to start. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए या आप आइडेंटिफाई करें कि किस एरिया में Real estate का Business आप करना चाहते हैं, है ना। जब आप अपना एरिया डिफाइन कर लें तो उसके बाद सेकंड जो बात है वो है आइडेंटिफाई your category, कि किस कैटेगरी में करना चाहते हैं। क्योंकि Real estate अपने आप में इतना बड़ा डिफरेंट डिफरेंट नेटवर्क को कैप्चर करता है कि जहां पर हर एक चीज़ में एक्सपर्टीज़ करना एक व्यक्ति के लिए बहुत मुश्किल है। तो आप सबसे पहले आइडेंटिफाई करें एरिया, उसको आइडेंटिफाई करें कि किस कैटेगरी में आप डील करना चाहते हैं, जैसे रेजिडेंशियल, कॉमर्शियल, इंडस्ट्रियल या एग्रीकल्चरल। हर एक के एक्सपर्ट्स बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट तरीके से काम कर रहे हैं। जो लोग एग्रीकल्चर का कर रहे हैं ना, उनका काम ही एग्रीकल्चर से रिलेटेड लैंड्स पर काम करना है। तो आपको आइडेंटिफाई करना है आपकी कैटेगरी। उसके बाद आइडेंटिफाई स्कोप ऑफ वर्क, अपना स्कोप ऑफ वर्क आप डिसाइड करें कि आप इसमें क्या काम करना चाहते हैं। आप इसमें रेंटिंग का काम करना चाहते हैं, क्योंकि रेंटिंग भी अपने आप में एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। बहुत सारे लोग केवल रेंटिंग का ही काम करते हैं, तो रेंटिंग के काम में किसी तरह का Investment नहीं लगता। एक व्यक्ति रेंट पर अपनी चीज़ देना चाहता है और एक लेना चाहता है, उन दोनों को मिलाना और दोनों से कमीशन या अपनी सर्विस चार्ज चार्ज करना होता है। दूसरा लीज़, लीज़ भी रेंटिंग का ही एक पार्ट है। लंबे समय के लिए किसी जगह को और पट्टे पर दे देते हैं तो उसको लीज़ बोलते हैं। या sale purchase on commission basis. अब सेल परचेज भी दो तरह से होता है। बहुत सारे Real estate एजेंट्स एक तरह के इन्वेस्टर भी होते हैं, वो Property को खरीदते हैं फिर अपनी कीमत पर उसको बेचते हैं। और जबकि कुछ लोग क्या करते हैं, कमीशन एजेंट के रूप में काम करते हैं। एक बायर है और एक सेलर है, दोनों की मीटिंग कराना, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे जो रेट फाइनल हुआ है उस पर डील क्लोज होती है और दोनों ही तरफ से एक एक परसेंट या दो दो परसेंट जो भी परसेंटेज ऑफ कमीशन उस जोन में होता है वो चार्ज करते हैं, है ना। दूसरा कंस्ट्रक्शन एंड कोलैबोरेशन।
बहुत सारे Real estate डेवलपर्स क्या करते हैं कि वो जगह खरीदते हैं, प्लॉट खरीदते हैं, लैंड खरीदते हैं, वहाँ कंस्ट्रक्शन करते हैं। वो कंस्ट्रक्शन रेजिडेंशियल भी हो सकता है, कॉमर्शियल भी हो सकता है, या फार्म हाउसेज वगैरह, बंगलोज, इस तरह का भी हो सकता है। तो डिपेंड करता है आप किस तरह का कंस्ट्रक्शन करते हैं। अगर आपके पास कैपिटल कम है और आप कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं तो आप कोलैबोरेशन कर सकते हैं। अब ये कोलैबोरेशन क्या होता है? किसी व्यक्ति के पास लैंड है लेकिन उसके पास बनाने के लिए पैसे नहीं है, तो क्या करते हैं, लैंड खरीदते नहीं है, उसी बिल्डिंग पर, उसी लैंड पर जो बिल्डिंग डेवलप की जाती है उसमें एक शेयर बनाने वाले का होता है और एक शेयर बेचने वाले का होता है, है ना। तो ये इसको हम कोलैबोरेशन का काम कहते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस स्कोप ऑफ वर्क पे काम करना चाहते हैं, रेंटिंग पर, लीज पर, sale purchase on commission basis पर, या कंस्ट्रक्शन पर, या कोलैबोरेशन पर। ये आपके ऊपर निर्भर करता है। और इस बात पर भी निर्भर करता है कि आपका बजट क्या है, आपका Investment क्या है, आप कितने पैसे के साथ काम शुरू करना चाहते हैं। आपको जान के आश्चर्य होगा, बहुत सारे लोग तो Real estate का Business बिना Investment के ही शुरू कर देते हैं, है ना। अब तरीका क्या है? Get experience by job. आप सबसे पहले Real estate जिस जोन में काम करना चाहते हैं उस जोन के किसी भी real estate agent, builder, developer के पास जॉब करें। उसका फ़ायदा क्या होने वाला है? नंबर वन, सबसे पहले आपको डीलिंग स्किल्स सीखने को मिलेगी कि क्लाइंट के साथ डील कैसे करते हैं, क्लाइंट की लीड्स कैसे आती हैं, उनको Property कैसे दिखाते हैं, सेलर से कैसे बात करते हैं और सेलर से बात करने के बाद म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर मीटिंग कैसे कराते हैं। उसके अलावा प्रोसीजर एंड डॉक्यूमेंटेशन समझना बहुत ज़रूरी है। आपको अगर Real estate business करना है ना, तो आपको जो Property के पेपर्स की वैल्यू है, प्रॉपर्टीज़ के जो पेपर्स हैं उनको कैसे स्टडी करना है, उनके डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस क्या है, उनकी लीगलिटी को कैसे चेक करना है, ये सारी नॉलेज होनी चाहिए। और ये नॉलेज आपको प्रैक्टिकल करने से होती है। और प्रैक्टिकल कहाँ मिलेगा? कि कहीं ना कहीं जॉब में मिलेगा एक्सपीरियंस आपको। उसके अलावा लीगल फॉर्मेलिटीज़ क्या होती हैं, हर जगह Property को डील करने की ना अलग अलग लीगल फॉर्मेलिटीज़ होती हैं। कहीं पर रजिस्ट्री होती है, कहीं पर पावर ऑफ अटॉर्नी होती है, कहीं पर कच्चे पेपर्स पर ही Property बेच दी जाती है। तो ये डिपेंड करता है, मतलब जीपीए बोलते हैं, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी पर ही पेपर कर दिए जाते हैं और Property को सेल कर देते हैं। अब इसमें एक प्रॉब्लम और भी है कि कितना पार्ट आपका वाइट में होगा, कितना पार्ट आपका कैश में होगा। ये भी ट्रांजैक्शन इंडिया में बहुत ज़्यादा चलती है। इसकी सारी नॉलेज जो आपको मिलेगी ना, वो नॉलेज मिलेगी आपको जॉब से। क्योंकि कहते हैं ना कि गुरु चाणक्य ने एक बात कही है कि यदि सारा जीवन अनुभव करके सीखने पर लगाओगे ना तो एक जीवन कम पड़ जाएगा और लॉस की संभावना भी बहुत अधिक होगी। इसीलिए ज़रूरत क्या है, अनुभवी व्यक्तियों के साथ मिलकर अनुभव को ग्रहण करना और उसके बाद उसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करना। उसके बाद क्लोजिंग स्किल्स आपको आनी चाहिए, क्योंकि देखिए property is not selling like a single product, it is selling like a product with a huge capital value. जहाँ पर एक व्यक्ति शा-, शायद अपनी पूरे जीवन की पूंजी लगा रहा है या एक व्यक्ति अपनी पूरी पूंजी को, मतलब उसकी Property को सेल कर रहा है, तो वहाँ पर आपकी जो क्लोजिंग स्किल्स है ना, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं और वो केवल और केवल आपको तभी आ सकती हैं जब आप उसका अनुभव करेंगे। प्रैक्टिकल जितना ज़्यादा करेंगे ना, उतनी ज़्यादा स्किल्स आपकी बढ़ती जाएंगी। उसके अलावा जब आप ये एक्सपीरियंस कर लें, मेरा आपको सजेशन है एक साल से दो साल का आप एक्सपीरियंस ज़रूर लें और एक्सपीरियंस लेने के बाद मेक एन ऑफिस सेटअप, आप अपना खुद का ऑफिस सेटअप बनाएं जिस भी जोन में आप काम करना चाहते हैं, जिस कैटेगरी में आप काम करना चाहते हैं, जिस स्कोप ऑफ वर्क में आप काम करना चाहते हैं, उस उस एरिया में अपना एक ऑफिस सेटअप बनाएं। तो फ्रेंड्स, ऑफिस सेटअप बनाने के बाद start promotion offline and online. देखिए, किसी भी Business में, चाहे वो Property का Business हो या प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग का हो या सेल परचेज का हो या किसी भी तरह की सर्विसेज का हो, सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कौन करता है, वो होता है क्लाइंट। अब क्लाइंट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रमोशन करनी पड़ेगी। ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों तरीके से प्रमोशन करें। आज डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस युग में जो लोग अपने Business को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए एडवर्टाइज करेंगे वो आसानी से कंज्यूमर के दिल तक पहुंच जाएंगे और कंज्यूमर की लिस्ट उनके पास बनती चली जाएगी और उनकी नंबर ऑफ डील्स भी बढ़ती चली जाएंगी। ऑफलाइन में क्या क्या तरीके हैं, मैंने बहुत सारी सेपरेट Videos दी हुई हैं कि ऑफलाइन प्रमोशन कैसे करते हैं, ऑनलाइन प्रमोशन कैसे करते हैं, वो आप ज़रूर देखें। फिर भी मैं आपको बताता हूँ, आपकी शॉप का जो बोर्ड होना चाहिए, उसके अलावा लीफलेट, पोस्टर्स, न्यूज़पेपर में इंसर्ट्स, विजिटिंग कार्ड्स, सभी जगह पर अपने प्रिंटेड मटेरियल सबको भेजना, अपनी लिस्ट भेजना। उसके अलावा ऑनलाइन में आपका आ गया फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर अपने सारे पोस्ट तैयार करना और लोगों को बताना कि now we have started sale purchase या कमीशन बेसिस या रेंटिंग बेसिस, आप वो सारी डिटेलिंग वहाँ पर ज़रूर दें। Get clients and start your business. Clients आपको कौन से मिलेंगे? दो तरह के क्लाइंट होंगे, एक होगा बायर और एक होगा सेलर। क्योंकि अगर आप कमीशन पर काम कर रहे हैं तो आपको वो लोग भी चाहिए जो Property बेचना चाहते हैं, आपको वो लोग भी चाहिए जो Property खरीदना चाहते हैं। उन सभी लोगों का सेपरेट डेटा आप बनाएं, रेगुलर उनसे बात करें, बात करने के बाद मीटिंग फिक्सअप करें। जिस व्यक्ति को जैसी तरह की Property चाहिए उसकी चॉइस और बजट के हिसाब से उसको Property दिखाएं, पसंद कराएं और सेलर से मीटिंग कराकर डील को क्लोज करें। तो फ्रेंड्स, ये था Real Estate Business को करने का ट्रेडिशनल मेथड। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे मॉडर्न मेथड के बारे में, जहां पर हम बात करेंगे किस तरह से हम डेवलपर्स, बिल्डर्स या कोलैबोरेटर्स के साथ टाई अप कर सकते हैं, साथ ही साथ कैसे हम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए आसानी से बहुत सारे बायर्स एंड सेलर्स तक पहुंच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, Business से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और जिस तरह से आपने इस सब्जेक्ट के बारे में मुझे कहा था कि सर ये सब्जेक्ट मैं सुनना चाहता हूँ, इसके बारे में जानना चाहता हूँ, ठीक उस तरह से जो भी इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। दोस्तों, मेरे जीवन का उद्देश्य भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं अपने Business टाइम से कुछ सेपरेट टाइम आप लोगों के लिए निकालकर Business related Videos पोस्ट करता हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr.amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।